बड़े बुजुर्गों के 20 नियम, ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें। नंबर एक, हमेशा कोशिश करें कि सूर्योदय होने से पहले बिस्तर छोड़ दें। ऐसा करने से आपके अंदर निहित नकारात्मक ऊर्जा कम होती है, जो कि जीवन में सफलता पाने के लिए ज़रूरी है। नंबर दो, कभी भी खाली पेट दूध वाली चाय ना पिएं। ऐसा करना शरीर को बहुत हानि पहुंचाता है। नंबर तीन, हर बार खाना खाने से पहले अपने हाथों को साबुन से ज़रूर धोना चाहिए। इससे आप हमेशा बीमारियों से बचे रहेंगे। आपके हाथों में जो गंदगी होती है वो खाने के साथ अंदर नहीं जा पाएगी। नंबर चार, रात को अंधेरे में सोने से डिप्रेशन का खतरा कम रहता है। नंबर पाँच, ज़्यादा पैदल चलने वाले लोगों को दिल की बीमारी नहीं होती और शरीर भी स्वस्थ रहता है। नंबर छः, लंबे समय तक लगातार झुककर बैठकर काम करने से रीढ़ की हड्डी और गर्दन से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं। नंबर सात, ज़्यादा चाय का सेवन करने से दांतों के एनिमल पर बहुत बुरा असर पड़ता है। नंबर आठ, जिनकी त्वचा रूखी और खुश्क होती है उन्हें नाशपाती का सेवन करना चाहिए। नंबर नौ, ज़्यादा चीनी वाली चाय पीने वाले लोग जल्दी ही मोटापे का शिकार हो जाते हैं। नंबर दस, ज़्यादा चावलों का सेवन करने से डायबिटीज़ की दिक्कत हो सकती है। नंबर ग्यारह, दही के ऊपर वाले पानी को फेंकना नहीं चाहिए, इसका सेवन लीवर को साफ करता है। नंबर बारह, सुबह के समय भीगे हुए चने खाने से वजन तेज़ी से बढ़ता है, साथ ही मसल्स भी मजबूत होते हैं। नंबर तेरह, अक्सर रसोई में असावधानी से काम करने पर हाथ पैर जल जाते हैं तो जैतून का तेल लगाने से आराम मिलता है। नंबर चौदह, अगर खांसी ज़्यादा हो तो मीठी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, नहीं तो गला बैठ सकता है और बोलने में दिक्कत होने लगती है। नंबर पंद्रह, लहसुन की कली कटी हुई हो या साबुत, इसे फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। लहसुन नरम होकर अंकुरित होने लगता है, इससे इसका स्वाद कम हो जाता है और जो लहसुन के लाभकारी गुण होते हैं वह भी ख़त्म होने लगते हैं। नंबर सोलह, हमें कभी भी दुकानों में मिलने वाली कोल्ड ड्रिंक नहीं पीनी चाहिए। इनमें बहुत हानिकारक तत्व होते हैं जो कि शरीर को ख़राब कर देते हैं। इससे अच्छा ये है कि आप घर पर नींबू पानी या कोई भी ठंडाई बनाकर पिएं। नंबर सत्रह, खाना खाते वक्त किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा ना सोचें। गुस्से में कभी भी भोजन ना करें। पहले अपने आप को शांत करें, फिर भोजन करें। नंबर अठारह, खाना खाते ही कभी सोना नहीं चाहिए। कम से कम आधा घंटा तो ज़रूर रुकें, उसके बाद सोएं। नंबर उन्नीस, जिन लोगों को बीपी कम होने की शिकायत हो उनको रोज़ाना नाश्ते में खजूर खाना चाहिए। नंबर बीस, खाना पकाने के बाद 40 मिनट के भीतर भोजन खाएं।
दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।